पिछले एक वर्षों से corona महामारी का प्रकोप इस कदर बढ़ रहा है कि nagpur के साथ साथ ग्रामीण के लोग भी बुरी तरह से इसके चपेट में आए हुए हैं। corona मरीजों की हर दिन दर्जनों से ज्यादा सैकड़ों के करीब संख्या में मौतें हो रही है। मनपा प्रशासन का उदासीन रवैया और corona से हो हाथ करने के लिए अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर या जंबो कोविड सेंटर का निर्माण, उसके सुचारू व्यवस्था आदि करने में पूरी तरह से विफल दिखाई दे रही है, जिससे corona की चेन टूटने के बजाय और अधिक बढ़ रही है। इसी प्रकार से ऐसा ही होता रहा तो वो दिन दूर नहीं जहां हर घर में मातंग छाएगा। मनपा प्रशासन इस ओर तत्काल ध्यान दे और जंबो कोविड सेंटर का निर्माण करे, ऐसी मांग स्वराज्य सेना अध्यक्ष हृषिकेश जाधव इन्होंने की है। पेश है हमारे संवाददाता संजय मिरे, इनकी एक खास बातचीत।
दर्शकों नमस्कार, आप सभी का इस खास मुलाकात कार्यक्रम में स्वागत है। दर्शकों, अब corona को लेकर हम एक शहर के ऐसे युवा साथी से बात करने जा रहे हैं कि corona का संक्रमण, corona की परिस्थिति और corona को लेकर लोगों की हो रही मौत, corona को लेकर बढ़ते आंकड़े। आइए इन तमाम बातों की तरफ रुख करते हैं। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे, इस समय में हमारे साथ में स्वराज सेना अध्यक्ष हृषिकेश जाधव है, उनसे जानना चाहेंगे। ऋषिकेश जी, अ, ये बताएं कि जिस तरह से corona के जो आंकड़े ब-, बढ़ रहे हैं, संक्रमण का दायरा बढ़ रहा है, क्या कहना चाहोगे? क्या प्रशासन, शासन इसके ऊपर में एक, अ, अंकुश लगाने में या उसको कंट्रोल करने के लिए क्या कामकाज कर रही है, ऐसा आपको लगता है?
अ, जैसे कि सर आप देख सकते हैं, हर 24 घंटे में nagpur में 5000 से ज़्यादा केसेस है और 70 से ज़्यादा डेथ्स अभी अपने यहाँ बताई जा रही है। जिस हिसाब से ये महाराष्ट्र के सबसे भयंकर आंकड़े हैं और मा-, nagpur में जो मृत्यु तांडव शुरू है, उस मृत्यु तांडव में स्टेट गवर्नमेंट जो अपना काम करना कर रही है, हर कलेक्टर हर म-, महानगर पालिका आयुक्तों तक अपने सभी, अ, अ, डिसीजंस पहुंचा रही है, उनसे सब ले रही है कि क्या चल रहा है क्या नहीं। लेकिन महानगर पालिका कहीं ना कहीं हमें इसमें फेलियर दिख रही है बहुत बड़ी। nagpur में एक भी अभी तक जम्बो कोविड सेंटर खुला नहीं है, जम्बो कोविड हॉस्पिटल नहीं खुला है। सिर्फ पेशेंट जो डिपेंडेंट है अभी भी हम लोग गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, मेयो और कैंसर हॉस्पिटल, इन तीन चीज़ों पे हम लोग डिपेंडेंट है। आपको पता होगा जब तुकाराम मुंडे साहब जब यहाँ पे आयुक्त थे तब उन्होंने एक जम्बो कोविड हॉस्पिटल का उद्घाटन यानी ओपनिंग किया था कलमेश्वर रोड पे। उसके बाद से nagpur में एक भी बड़ा जम्बो कोविड हॉस्पिटल नहीं बना हुआ है। और अभी ये जो सिचुएशन है, ऐसा कहा जा रहा है कुछ दिनों बाद और ख़राब होने वाली सिचुएशन। कल पर्सनली हम हमारे गाड़ी में एक पेशेंट को लेके उसको ऑक्सीजन लगा के पूरा nagpur घूमे, लेकिन कहीं भी एक भी बेड अवेलेबल नहीं है। तो जब तक, मुझे तो ऐसा लगता है जब तक एक जम्बो कोविड हॉस्पिटल, अ, एनएमसी खड़ा नहीं करती तब तक ये सिचुएशन को हम नहीं, अ, ठीक कर पाएंगे nagpur में।
बिल्कुल, अ, जम्बो कोविड सेंटर की बेहद ज़रूरत है, क्योंकि जिस प्रकार से आंकड़े जो तेज़ी से आ रहे हैं, सेंसस के आंकड़े भी कम गिर रहे हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि corona का ये जो कामकाज है बहुत बढ़ चुका है। शासन प्रशासन आप अपने लेवल पे काम जरूर कर रहे हैं, मगर जो कामकाज हो रहा है वो कहीं ना कहीं उसमें मैन पावर की कमी दिखाई देती है। सुविधाएं तो बहुत कुछ है, मगर जो काम करने वाले डॉक्टर की टीम है, नर्सेस की टीम है, या इस विषय पे जो जानकार है, जो तज्ञ है, ऐसे लोगों का अभाव दिखाई देता है, जिसके चलते शहर में आज भी कई corona को लेकर, इस टॉपिक को लेकर अलग-अलग अलग-अलग लोगों के मन में भ्रांतियां हैं और कई लोगों की संभ्रम की स्थिति बनी हुई है और लोगों को आज भी पूरी मदद नहीं मिल रही है। सर, ये बताइए कि मेयो में जिस तरह से आप उस दिन दौड़ भाग करते हुए आपके जो वैन में जो सिलेंडर थे वो आपने किसी और को दिया था, क्या वे आपके पेशेंट के थे या फिर क्या था वो?
सर, अभी की परिस्थिति ऐसी थी कि उस दिन हमें एक फ़ोन आया कि एक पेशेंट को बहुत अर्जेंटली ऑक्सीजन की ज़रूरत है। तो एक आपको याद होगा कि आप आपके चैनल पे भी हमने दिखाया था, पिछले साल जब कोविड की परिस्थिति ख़राब थी तो हमने युवा सेना के तरफ से मुफ्त रुग्णवाहिका सेवा शुरू की थी मुख्यमंत्री के जन्मदिन के दिन, उद्धव साहब ठाकरे के जन्मदिन के दिन। उस वैन में हमको ऑक्सीजन की कमतरता थी, तो हमने खुद मेरे मेरे सहकारी दिन भर घूम कर एक ऑक्सीजन सिलेंडर अरेंज करके लाई थी। वो एक रुग्ण को नहीं बल्कि उस एम्बुलेंस में हमने दी थी जिसमें दिन भर से पाँच छः इमरजेंसी पेशेंट्स वो लेके जा पाए थे। और सर, इसका मेन अभाव पिछले अप्रैल 2020 में जो सिचुएशन थी, हमारे पास बेड की कमतरता थी, हमारे पास ऑक्सीजन की कमतरता थी, हमारे पास वेंटिलेटर की कमतरता थी। आज एक साल बीत गया है, एक साल में नागपुर महानगर पालिका ने क्या किया? क्यों अभी तक ये अपनी हेल्थ केयर सिस्टम नहीं सुधार पाए? इतने स्कूल्स इनके बेकार पड़े, इतने हॉस्पिटल्स इनके बेकार पड़े, क्यों वहाँ पे कोई जम्बो कोविड हॉस्पिटल अभी तक खड़ा नहीं हुआ? मानकापुर स्टेडियम है, ऐसे बहुत से वास्तु है इस नागपुर शहर में जहाँ पर अगर इच्छा शक्ति रहे तो कर सकते हैं। अभी आपने कुछ दिन पहले देखा होगा सोशल मीडिया पे ट्रेंड चल रहा है कि रायपुर महानगर पालिका ने बिना स्टेट गवर्नमेंट की मदद लिए स्टेडियम में साढ़े तीन सौ बेड का जम्बो कोविड हॉस्पिटल स्टार्ट किया। वैसी इच्छा शक्ति हमारे नागपुर महानगर पालिका की क्यों नहीं है? ये बहुत बड़ा प्रश्न है। और इस इतनी बड़ी सिचुएशन में जहां लॉकडाउन लगाया जा रहा है, स्टेट गवर्नमेंट अलग-अलग तरीके से ट्राई कर रही है कि रेमडेसिविर आए या ऑक्सीजन का O2 का, अभी अभी लेटेस्ट न्यूज़ है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने महाराष्ट्र को ऑक्सीजन देने का एक किया है। तो नागपुर महानगर पालिका एक पालकत्व बॉडी होने के नाते क्या क्या स्टेप्स ले रही है नागपुर में? जनता को अगर कुटुंब प्रमुख बोला जाए तो यहाँ के कुटुंब प्रमुख जिलाधिकारी होते, जिले के, शहर के होते, महानगर पालिका के आयुक्त और महापौर को भी हम कुटुंब प्रमुख बोल सकते हैं। तो इन लोगों ने पिछले तीन महीनों में ऐसे कौन से स्टेप्स उठाए जिससे कि कोविड कंट्रोल हो सके, ये लोगों में एक संभ्रम बना हुआ है। मुझे लगता है कि जल्द से जल्द महानगर पालिका ने इस बारे में सोच के इनकी सर्विसेज सुधारनी चाहिए और जम्बो कोविड हॉस्पिटल जब तक नहीं बनेगा तब तक डेथ रेट हम कम नहीं कर पाते, ऐसा मुझे लगता है।
तो आप थे स्वराज सेना अध्यक्ष हृषिकेश जाधव, जिन्होंने बात करते हुए ये कहा कि जम्बो कोविड सेंटर का निर्माण होना बेहद ज़रूरी है। तब तक ये जो corona का डेथ रेट जो है वो कम नहीं कर सकते, ये एकदम दुरुस्त और सही बात कही है। दर्शकों में आपको बता दें कि रोज़ाना यदि बात की जाए तो अब तक के इकसठ हज़ार लोग एक्टिव पाए गए हैं जिनका कामकाज जारी है। तो वहीं पर संक्रमितों का आंकड़ा पाँच हज़ार के आसपास है और रोज़ाना साठ से सत्तर लोगों की डेथ हो रही है। अगर शहर के कुछ शमशान भूमि की बात की जाए, जैसे गंगाबाई घाट का उदाहरण दिया जाए, यदि आप रात में कभी उस समय से, उस सड़क से गुजरते हो तो आपको बड़ी-बड़ी ज्वालाएं दिखाई देती है, आगों की लपटें दिखाई देती है। जिधर भी नज़र जाती है उधर लाशों का अंबार होता है, अंतिम संस्कार की ज्वाला दिखाई देती है। प्रशासन ने इसके ऊपर में ज़रूर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि शहर की जनता को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। हम जब ग्राउंड रिपोर्टिंग करते हैं तो ये तमाम बातें हमारे नज़रों में आती है और प्रशासन के पास इस तरह की जो बातें हो रही है, जो कमियां हो रही है, जो पूरा करना चाहती है, वो विषय उनको नज़र में, नज़रों में लाके देना चाहते हैं, ताकि प्रशासन इस बात की ओर गौर फरमाए और एक जम्बो कोविड सेंटर का निर्माण होना चाहिए। जाधव जी, ठीक उसी प्रकार से ये भी देखने में आया कि ये तो शहर की हालत थी, मगर जहाँ ज़िले की बात करूँ मैं, ग्रामीण की बात करूँ खासतौर पे, वहाँ पे काफ़ी लचर हालत है। आप भी पारशिवनी का उधर का दौरा करके आए, क्या कहना चाहोगे?
सर बेसिकली हर ज़िले का ऐसा होता है कि जब भी कोई पेशेंट क्रिटिकल होता है तो उसे शहर की तरफ दौड़ना पड़ता है। मैं जो ये जम्बो कोविड सेंटर और ये हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर महानगर पालिका को सुधारने की जो ज़रूरत बोल रहा हूँ कि ज़िले के लोग, ग्रामीण के लोग शहर की तरफ एक आस लिए भागते हैं। कल हमने देखा कि हम लोग वीनस हॉस्पिटल है, उसके बाद किंग्सवे हॉस्पिटल है, बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स के बाहर लोग आके गाड़ियों में जान तोड़ देते हैं, क्योंकि सर पेशेंट की परिस्थिति इतनी ख़राब होती जाती है ऑक्सीजन नहीं मिलने का। कल एक पेशेंट को हमने 98 उनका ऑक्सीजन लेवल था, वहाँ से हमने 46 उनका ये आते हुए देखा है, सैचुरेशन SpO2 आते हुए देखा है। वहाँ से उनको कोई ऑप्शन नहीं मिला पूरा हॉस्पिटल घूमने का, हम लोगों ने उनको जीएमसी के कैजुअल्टी में एडमिट किया, जहाँ पे उनको थोड़ा स्टेबल कराया गया। और अत्यंत दुखी घटना यह है कि हमारे आंखों के सामने कल वो इंसान ने अपनी जान भी गंवा दी। तो ये ये जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ सर, ये सब चीज़ों के पीछे एक ही कारण है, ऑक्सीजन प्रॉपर ना मिलना और समय पे प्रॉपर ट्रीटमेंट ना मिलना। जैसे आप ग्रामीण के बोल रहे हो सर, वो भी ग्रामीण के ही थे। ग्रामीण से लोग यहाँ शहर की तरफ अगर उम्मीद लगा के है तो शहर में बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स है और अगर उन हॉस्पिटल्स में बेड अवेलेबल नहीं है, और सर उनकी भी कोई गलती नहीं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स जितना हो सके उतना लोगों को ले रहे हैं। अपन देख रहे होंगे लोगों का आक्रोश हॉस्पिटल्स पे भी निकल रहा है। तो ऐसी स्थिति है कि हॉस्पिटल्स में भी ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं है। ऐसे स्थिति में ऑप्शन एक ही है, जब तक शहर का प्रशासन, नागपुर महानगर पालिका अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छी नहीं करती, तब तक सर मुझे लगता है ग्रामीण रहे या शहर रहे, सभी जगह ऐसी परिस्थिति कंटिन्यू रहेगी।
बिल्कुल, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ये अच्छा होना ही चाहिए, ऐसा हृषिकेश जाधव इन्होंने कहा है।
अगर सभी बातों के ऊपर में ध्यान दिया जाए तो एक बात ही उभर कर सामने आती है कि कोई भी कामकाज यदि अच्छे से करना हो तो उसका प्लानिंग करना चाहिए। बिना प्लानिंग के कुछ भी कामकाज होता नहीं है। और ये जो कामकाज है ये बहुत बड़ा चैलेंज प्रशासन को भी है, सरकार को भी है और इस देश के सभी नागरिकों के लिए भी ये बहुत बड़ा चैलेंज है। अब इससे कैसे निपटाया जा सकता है ये एक अलग बात है और इसको ज़रूर निपटाया जा सकता है कि ऐसा ना हो कि घर में आग लगे और कुआं खोदने के लिए हम तैयार हो। पहले ही प्लानिंग करना चाहिए ताकि इस प्रकार की मुसीबतें लोगों को आएगी नहीं। corona से दो हाथ जंग तो हमें करना ही है, सबने मास्क सैनिटाइज़र का यूज़ करना है, सोशल डिस्टेंसिंग भी ऐसे रखना है और अपने कामकाज अच्छे से करना है। प्रशासन इस ओर ध्यान दे और जल्द से जल्द शहर के लोगों को जो तकलीफ हो रही है वो नहीं होना चाहिए, यही समय की मांग है। कैमरा पर्सन मिनाज खान के साथ संजय मीरे, BCN news, nagpur.